हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे हम सभी पूर्व सैनिकों के लिए और पेंशनर्स के लिए आज के इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, एट्थ पे कमीशन के ऊपर आज का अपडेट है। दोस्तों, आठवां वेतन आयोग, आठवां वेतन आयोग काफ़ी दिनों से सुना जा रहा है और यही राइट टाइम है जनवरी 2024 से जो है इसको स्टार्ट होना, क्योंकि सातवां वेतन आयोग जो है 2016 में लागू हुआ था, तो ये 2026 में लागू होना है। तो दोस्तों, आठवें वेतन आयोग पर सरकारी कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर है। आठवें वेतन आयोग पर अब सरकार का क्या प्लान है दोस्तों? सेवेंथ पे कमीशन तो लागू हो गया था, उसमें जो है काफ़ी लोगों को बेनिफिट मिला था। अब जो है ये जो 3.68 फिटमेंट फैक्टर है, ये किस तरह से मिलता है, क्या होता है, इसके ऊपर जो है लोकसभा चुनाव 2024 से पहले आठवें वेतन आयोग की उम्मीद में बैठे सरकारी कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर है। दोस्तों, ये पूरा का पूरा जो है न्यूज़ है, वित्त विभाग की तरफ से अब साफ हो चुका है। दोस्तों, क्या साफ हो चुका है कि अब सरकार ने अब तक ऐसी कोई योजना नहीं बनाई। तो दोस्तों, जो जितने भी अभी न्यूज़ चल रहे थे कि आठवें वेतन आयोग में ये होने वाला है, आठवें वेतन आयोग में वो होने वाला है, अब दोस्तों क्लैरिटी ये आ रही है कि अभी तक सरकार ने कोई योजना नहीं बनाई है और ऐसा कहा जा रहा है कि चुनाव के नज़दीक आते ही वित्त मंत्रालय पर आठवें वेतन आयोग गठित करने का और उसे अनुसूचित राजनीति का दबाव पड़ेगा। वित्त सचिव के फ़िलहाल आठवें वेतन आयोग की योजना से दोस्तों इनकार किया है, मतलब आठवां वेतन आयोग नहीं आने वाला है। ये अभी जो है मीडिया सूत्रों से पता चल रहा है और आप ये देख सकते हैं कि ये जो बात है, यह वित्त सचिव ने फ़िलहाल आठवें वेतन आयोग की योजना से इनकार किया है। और एक रिपोर्ट के अनुसार सचिव टीवी आठवें वेतन आयोग गठित करने के संबंध में फ़िलहाल कोई भी योजना नहीं है। और दोस्तों, आप समझ सकते हैं अभी हम लोग वहाँ पे बैठे हैं जहाँ पे आठवां वेतन आयोग जो है शुरू हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी आठवें वेतन आयोग कुछ भी नहीं है। तो अगर आठवां वेतन आयोग नहीं होगा तो क्या होगा, क्या मिलेगा दोस्तों, जो पूर्व सैनिक को क्या बेनिफिट मिलेगा और केंद्रीय कर्मचारी को? तो वित्त सचिव ने फिलहाल आठवें वेतन आयोग की योजना से इनकार किया है। एनडीटीवी की रिपोर्ट के अनुसार सचिव टीवी आठवें वेतन आयोग गठित करने के संबंध में फ़िलहाल कोई योजना नहीं है, अभी इसके बारे में कुछ भी तय नहीं है। तो दोस्तों, ये आठवें वेतन आयोग का लेटेस्ट अपडेट है, इसके बारे में कुछ भी तय नहीं है। आंकड़े बताते हैं कि केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन धारकों की संख्या 50 लाख से ज़्यादा है। चुनाव से पहले सरकार केंद्रीय कर्मचारियों, सशस्त्र बलों और पेंशन धारकों को लुभाने के लिए वेतन आयोग का इस्तेमाल करती रही है और अभी भी चुनाव आने वाले हैं, लेकिन इस बार जो है बड़ी अचंभे की बात है कि कोई भी प्लान नहीं है, इस बार कोई भी जो है पे कमीशन नहीं है। दोस्तों, दूसरा जो है, जनवरी से जो है पेंशन धारकों की जो है पेंशन में भारी बढ़ोतरी भी होने वाली है, क्योंकि 50 परसेंट पहुँचते ही जो है, अगर तो पे कमीशन लागू नहीं होता, फिर तो 25 परसेंट आपका जो है मर्ज हो जाएगा और 25 परसेंट जो है आपका डीए पे जो है इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगा। तो उस हिसाब से भी अगर 25 परसेंट मर्ज करते हैं, उसके बावजूद जो है आपके जो है पेंशन में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हो जाएगी। अगर रैंक वाइज भी करें तो अलग अलग रैंक पे आप चेक कर सकते हैं कि 50 का 25 परसेंट आप मर्ज कर दीजिए, उसके ऊपर जो 25 परसेंट है उस हिसाब से आपको बेनिफिट होने वाला है। तो दोस्तों, दो बातें हैं, ना तो आपको एट्थ पे कमीशन मिल रहा है और ना ही आपका 50 परसेंट मर्ज हो रहा है। अब इसमें यह है कि अब सरकार क्या फॉर्मूला लेके आती है वो हमें देखना पड़ेगा। लेकिन आठवें वेतन आयोग के बारे में तो, तो अभी जो आपके सामने मैंने news पढ़ी है वो वही news है कि आठवां वेतन आयोग जो है इसके बारे में कुछ सोचा नहीं गया है। अदरवाइज़ नॉर्मल प्रोसेस होता है, सिक्स्थ पे कमीशन के बाद सबको पता है कि दस साल बाद सेवन्थ पे कमीशन आएगा, उसके बाद सेवन्थ पे कमीशन के दस साल बाद एट्थ पे कमीशन आएगा। लेकिन जो अभी news आ रही है उसके हिसाब से कोई भी पे कमीशन आने के आसार नहीं लग रहे। तो दोस्तों, ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, पेंशनर्स के लिए और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.